एनआरसी देखा था?
देखा था।
आपने किसान आंदोलन देखा?
देखा।
आपने एससी एसटी में जो बदलाव हुआ था, कानून में जो बदलाव हुआ था, दो अप्रैल देखा था?
हम्म।
देखा था ना सर?
किया भी था सर, मुकदमे भी लगे मेरे ऊपर तो।
किया भी था। आप हाँ बिल्कुल हुए।
मेरे मेरे ऊपर तो दस राज्यों में पच्चीस मुकदमे दर्ज है इसमें।
मैं मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, वहाँ से किसान हटे नहीं, दो अप्रैल में लोग हटे नहीं, एनआरसी में लोग हटे नहीं, आप कैसे हट जाते हो?
बेल पर हूँ। हाँ।
दो दो घंटे का धरना देते हो और धरना देने के बाद अपने अपने घर पहुँच जाते हो। क्यों नहीं सारी राजनीतिक पार्टियाँ और क्यों नहीं सारे एक्टिविस्ट, क्यों नहीं जितने भी प्रोफेसर, डॉक्टर वगैरह जो ये भाषण दे रहे हैं यहाँ पर EVM पे, वो लोग अपना दिन रात वहाँ पर महीनों के लिए क्यों नहीं बैठ रहे हैं लाखों की तादाद में? एक अकेले Satpal Tanwar से, Nawab Satpal Tanwar से बैठने से तो कुछ नहीं होगा ना, वो तो एक ही आदमी आपको उठा के फेंक देगा, जेल में डाल देगा।
तो मैं किसी से डरता थोड़ी ना हूँ।
नहीं, डरते नहीं है, पर जेल में चले गए तो फिर क्या हो, होगा? फिर तो कोई आवाज़ आप जे, जेल से तो बाहर नहीं आएगी ना फिर।
कोई बात नहीं। कोई बात नहीं, ये सरकार मुझे उठा दे, फेंक दे, जेल में डाल दे, फांसी पर लटका दे।
हम्म
अगर मैं अपनी वाली पर आ गया ना तो सच बता रहा हूँ कि एक बार मैं जहाँ बैठ जाऊँगा ना, फिर मैं वहाँ से उठने वाला नहीं हूँ। फिर समाज के लोग अपने आप चले आएँगे। देखो सर, मैंने तीन तारीख के लिए कदम आगे बढ़ाया, सब लोग टुकड़ों में लड़ रहे हैं, टुकड़ों में लड़ रहे हैं, टुकड़ों में मत लड़ो।
हम्म
मेरी अपील है सबसे, हाथ जोड़ के मेरी सबसे अपील है, चाहे कोई वकील है, चाहे कोई प्रोफेसर है, चाहे कोई नेता है, चाहे कोई अभिनेता है, टुकड़ों में मत बटो, टुकड़ों में मत लड़ो।
हम्म।
हमने तीन तारीख को सभी का आह्वान किया है, आप लोग अंबेडकर भवन 3 फरवरी को सुबह 11 बजे आओ, विचार करो, हम भी आपसे बात करेंगे, आप भी हमसे बात करो।
कितने बजे का कार्यक्रम है आपका?
सुबह 11 बजे का।
ग्यारह बजे की आपकी कॉल है, एक बजे से पहले लोग नहीं आएंगे। आप कैसे EVM हटा लेंगे? तो जय भीम, नमो बुद्धाय, मिलेंद्र गौतम, मैं हूं आज दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में और आज यहां कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में कुछ कॉन्स्टिट्यूशन की ही बात की जाएगी, कानून की बात की जाएगी और कानून के सलाहकार एडवोकेट Nawab Satpal Tanwar जी मेरे साथ हैं। सर, मीडिया में बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जय भीम आपको जय भीम।
और जय भीम सर, आपसे कुछ दो सवाल मुझे करने हैं।
जी।
पहला मुद्दा है EVM का।
जी।
पहले EVM की बात करेंगे कि EVM की आप लोग पिछले 10 साल से एक मुहिम छेड़े हुए हैं, EVM हटाना है और बीजेपी को भगाना है। क्या परेशानी है EVM से और क्या परेशानी है बीजेपी से?
EVM, EVM के रास्ते जाकर के सरकार चोर हो चुकी है।
जी।
EVM के ऊपर हमें संदेह है, EVM में धांधलेबाजी होती है, EVM में घोटाला होता है, EVM से लोगों की वोटों को बदला जाता है, वोट डालते कहीं हैं और जाता कहीं है, ऐसे तमाम आरोप लगते रहे हैं।
हम्म। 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 जी।
और लोकतंत्र में ऐसी किसी मशीन की जरूरत नहीं है जहां पर लोकतंत्र में यह विश्वास खत्म हो जाए, जो लोकतंत्र का विश्वास है वो खत्म हो जाए, तो ऐसी मशीन की जरूरत नहीं है, नहीं चाहिए हमें वो मशीन।
जी। हम्म। हम्म। अगर लोकतंत्र का अगर लोकतंत्र का विश्वास खत्म हो रहा है जैसे कि आप कह रहे हैं, और तमाम बहुत सारे नेता हैं, सामाजिक संगठन हैं, वो भी यही यही बात कह रहे हैं। पर राजनीतिक पार्टियाँ जो हैं वो तो नहीं कह रही, वो तो EVM से ही इलेक्शन फाइट भी कर रहे हैं, अपने नॉमिनेशन भी भरते हैं, फाइट भी करते हैं, जीतते भी हैं, हारते भी हैं।
राजनीतिक पार्टियों के बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा इसलिए क्योंकि ये लड़ाई जो है ये लोकतंत्र हित की लड़ाई है और जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनका क्या हित है और बीजेपी से उनकी क्या बातचीत है या नहीं है, उस बारे में मैं नहीं कह सकता। क्या पता उनकी कोई बातचीत हो सकती है।
बातचीत यानी कि कोई साठ गांठ हो चुकी है कि भाई दस साल हम रहेंगे, पंद्रह साल हम रहेंगे या बी बीस साल हम रहेंगे, उस उसके बाद तुम आ जाना, ऐसा तो नहीं है कुछ?
देखिए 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 ये तो बाबा साहब अंबेडकर जी ने भी कहा था कि आप कांग्रेस के बिल्कुल सदस्य मत बनना, कांग्रेस का मुझे नाम लेना पड़ा क्योंकि वो मुख्य पार्टी है जो विपक्ष में है।
हम्म
तो आप ये बताइए, राजनीतिक दल सामने नहीं आ रहे हैं, जब राजनीतिक दल सामने नहीं आ रहे हैं तो हम क्या उनका ये देखेंगे कि वो सामने आएंगे, हम उनका फोटो खींचेंगे?
हम्म।
हम फोटो खींचने वाले नहीं हैं सर।
सर, राजनीतिक पार्टी अगर सामने नहीं आ रही है तो पावर में तो वही है ना, आप लोग तो पावर में नहीं है। अगर आपसे कोई बात करते तो कहते हैं कि हमारे पास पावर नहीं है, पावर कहाँ से आएगी? तो फिर आप कहते हो कि राजनीति से आएगी। राजनीति की बात करें तो फिर आप कहते हो कि जब हम सीट पे काबिज होंगे तभी हम पावर में होंगे और तब काम कर पाएंगे। आपको हर तरफ से उन्होंने फेल कर रखा है, तो आप कैसे पावर में आएंगे और EVM कैसे हटा देंगे?
तो हम कहाँ मना कर रहे हैं, हम तो पावर लेने के लिए पूरी तरह कमर कसे हुए हैं अपनी।
हम्म, पर आप ही के लोग तो आप आपके साथ नहीं है, तो आप कहाँ से जीतेंगे?
मैं देखिए ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये देश की जनता त्राहिमाम कर चुकी है, देश की जनता थक चुकी है, देश की जनता परेशान है, देश की जनता लुट चुकी है, देश की जनता महंगाई से, भ्रष्टाचार से दुखी है, देश की जनता शोषण से परेशान है, देश की जनता दुखी है।
हम्म
हम यहाँ बैठ के देश की जनता के दिमाग का आकलन नहीं कर सकते।
हम्म
देश की जनता जो चाह रही है वो हम कर रहे हैं, और देश की जनता चाह रही है EVM हटाओ, मोदी को भगाओ।
पर जब मोदी साहब के लिए जब हम बात करते हैं कि भाई मो, मोदी को हटाना है, कैसे करना है, बीजेपी से परेशान है, लोग कहते तो हैं कि बीजेपी से परेशान है, पर जाके वोट वहीं डाल डाल रहे हैं वो लोग।
EVM मशीन में धोखा है, EVM मशीन एक धोखा है।
अगर EVM मशीन एक धोखा है तो कांग्रेस क्या कर रही है, बीएसपी क्या कर रही है, एसपी क्या कर रही है, जनता दल क्या कर रही है, लोक दल क्या कर रही है, और तमाम जितनी भी पार्टियां हैं, सैकड़ों की तादाद में पार्टियां हैं, वो एक साथ चुनाव आयोग पे धरना, लाखों लोगों के साथ धरना क्यों नहीं दे रहे हैं? आप सौ, दो सौ, पाँच सौ लोग पहुंच जाते हैं बस, उसमें वो आपको लाठीचार्ज करके भेड़ बकरियों की तरह भगा दिया जा, जाता है।
तो फिर उनको हम सत्ता पे क्यों बैठने देंगे? हम सत्ता पे बैठेंगे? हम नहीं बैठने देंगे उनको फिर।
पर आप पे तो कोई भरोसा नहीं कर रहा ना अभी।
नहीं, भरोसा तो देखो बनाना पड़ता है, भरोसा हम नहीं बनाएंगे, हम काम करेंगे तो जनता का भरोसा अपने आप ही जम जाएगा हमारे ऊपर।
जितने लोग EVM की फाइट कर रहे हैं उसमें से जितने भी एक्टिविस्ट हैं, कुछ प्रोफेसर हैं, कुछ डॉक्टर्स हैं, कुछ एडवोकेट हैं, कुछ ऐसी कुछ ने एजुकेशन या गवर्नमेंट जॉब वॉब से रिटायरमेंट हो गई है उनकी, वो लोग हैं। क्या वो लोग इलेक्शन क्यों नहीं लड़ते? आप लोग इलेक्शन क्यों नहीं लड़ते? तभी तो जीतोगे आप। आप लड़ ही नहीं रहे हो।
हमने कब मना किया इलेक्शन लड़ने से?
हम्म।
ये तो हमारे महापुरुषों ने कहा है कि राजनीति में आओ। राजनीति में हिस्सा ना लेने का सबसे बड़ा दंड ये है कि आपके ऊपर अयोग्य व्यक्ति शासन करने लगता है।
हम्म।
हम तो राजनीति में आने को तैयार हैं, लेकिन समाज के आदेश का इंतज़ार है। जब समाज का आदेश हो जाएगा हम लोग राजनीति में आ जाएंगे।
एक राजनीतिक पार्टी बिल्कुल लड़ रहे हैं और आप ही के एक मित्र थे चंद्रशेखर आज़ाद जी, वो भी फाइट में आए, वो भी फेल हो रहे
अभी सड़क पर लड़ रहे हैं हम लोग, तो, तो आज भी मित्र है मेरा।
हाँ।
<laughs> वो पहले भी तो मित्र था, तो आज भी मित्र है। देखो, फेल या पास की बात नहीं है, बात है कि आप लड़ रहे हो कि नहीं लड़ रहे हो।
हम्म।
आप घर तो नहीं बैठे हो। मेरी आज तबीयत खराब है, मेरे हार्ट का इलाज चल रहा है, मेरे साथ केयर टेकर और नर्स मेरे साथ रहती है, और उसके बावजूद भी मैं रात को क्यों हूँ यहाँ पर?
जी।
कोई मैं पागल तो नहीं हूँ। मैं, मुझे देश की चिंता है, मुझे समाज की चिंता है, तभी ना।
हम्म।
हाँ, और हमें फेल होने की या हमें परिणाम की हमें परवाह नहीं रहती है।
परवाह है तभी नहीं कर पा रहे हो।
काम करना है सर।
मैं आपको बताता हूँ एक बात, आपने एनआरसी सी एनआरसी देखा था?
हम्म। देखा था,
आपने किसान आंदोलन देखा?
देखा,
आपने एससी एसटी में जो बदलाव हुआ था, कानून में जो बदलाव हुआ था, दो अप्रैल देखा था?
हम्म, किया भी था सर, मुकदमे भी लगे मेरे ऊपर तो, मेरे मेरे ऊपर तो दस राज्यों में पच्चीस मुकदमे दर्ज है इसमें, बेल पर हूँ।
देखा था ना सर? किया भी था आप। हाँ बिल्कुल हुए। मैं मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ, वहाँ से किसान हटे नहीं, दो अप्रैल में लोग हटे नहीं, एनआरसी में लोग हटे नहीं, आप कैसे हट जाते हो?
हाँ।
दो दो घंटे का धरना देते हो और धरना देने के बाद अपने अपने घर पहुंच जाते हो। क्यों नहीं सारी राजनीतिक पार्टियां और क्यों नहीं सारे एक्टिविस्ट, क्यों नहीं जितने भी प्रोफेसर डॉक्टर वगैरह जो ये भाषण दे रहे हैं यहाँ पर EVM पे, वो लोग अपना दिन रात वहाँ पर महीनों के लिए क्यों नहीं बैठ रहे हैं लाखों की तादाद में?
देखो सर, मैंने तीन तारीख के लिए कदम आगे बढ़ाया, सब लोग टुकड़ों में लड़ रहे हैं, टुकड़ों में लड़ रहे हैं, टुकड़ों में मत लड़ो।
हम्म
मेरी अपील है सबसे, हाथ जोड़ के मेरी सबसे अपील है, चाहे कोई वकील है, चाहे कोई प्रोफेसर है, चाहे कोई नेता है, चाहे कोई अभिनेता है, टुकड़ों में मत बटो, टुकड़ों में मत लड़ो।
हम्म।
हमने तीन तारीख को सभी का आह्वान किया है, आप लोग अंबेडकर भवन तीन फरवरी को सुबह ग्यारह बजे आओ, विचार करो, हम भी आपसे बात करेंगे, आप भी हमसे बात करो, विचार करो, गोष्ठी करो कि कैसे इस लड़ाई को आगे बढ़ाया जाए। और दिल्ली में सिर्फ चार घंटे के लिए नहीं, सिर्फ एक दिन के लिए नहीं या चार पाँच दिन के लिए नहीं, बल्कि दिल्ली में जब तक धरने पर बैठा जाए तब तक कि EVM को ये लोग हटा नहीं देते या EVM को ये लोग बैन नहीं कर देते, तब तक बैठा जाए।
कितने बजे का कार्यक्रम है आपका?
सुबह ग्यारह बजे का।
ग्यारह बजे की आपकी कॉल है, एक बजे से पहले लोग नहीं आएंगे, आप कैसे EVM हटा लेंगे?
देखिए, मैं कोशिश कर रहा हूँ, आएंगे तो भी मैं करूँगा, नहीं आएंगे तो भी मैं करूँगा।
नहीं, एक अकेले Satpal Tanwar से, नवाब Satpal Tanwar से बैठने से तो कुछ नहीं होगा ना, वो तो एक ही आदमी आपको उठा के फेंक देगा, जेल में डाल देगा।
तो मैं किसी से डरता थोड़ी ना हूँ।
नहीं, डरते नहीं है, पर जेल में चले गए तो फिर क्या हो, होगा? फिर तो कोई आवाज़ आप जे, जेल से तो बाहर नहीं आएगी ना फिर।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये सरकार मुझे उठा दे, फेंक दे, जेल में डाल दे, फांसी पर लटका दे, अगर मैं अपनी वाणी पर आ गया ना तो सच बता रहा हूँ कि एक बार मैं जहाँ बैठ जाऊँगा ना, फिर मैं वहाँ से उठने वाला नहीं हूँ। फिर समाज के लोग अपने आप चले आएंगे।
तो वो कॉल कब करोगे आप बैठने की, जब लाखों लोग वहाँ पर अनिश्चित कालीन के लिए बैठ जाएंगे कि कोई समय नहीं, कोई बारिश नहीं, कोई धूप नहीं, कोई आंधी नहीं, कोई तूफान नहीं, कोई सर्दी नहीं, कोई गर्मी नहीं, ऐसा कब होगा?
हम तीन तीन तारीख को, तीन तीन फरवरी को कर देंगे ऐसा।
3 फरवरी को करने के बाद भी अगर नहीं हुआ तो क्या 2024 का इलेक्शन होने के बाद फिर से जगेंगे?
सर मैं तो सड़क पे ही सोऊंगा, सड़क पे ही खाऊंगा, सड़क पे ही पीऊंगा, सड़क पे ही सोना है, सड़क पे ही रहना है। EVM नहीं हटेगी तब तक सड़क पे ही रहना है। या तो मेरी जगह जेल में है या सड़क पे है। घर का रास्ता मैंने नहीं देखा।
ये थे Nawab Satpal Tanwar जी, एडवोकेट Nawab Satpal Tanwar जी, जिनका कहना यह है कि EVM हटाओगे तभी बात बनेगी, वरना बात बनेगी नहीं। और सभी समाज के लोगों से भी इन्होंने आह्वान किया है कि 3 फरवरी को अंबेडकर भवन, रानी झांसी रोड, नई दिल्ली पर 11 बजे आप सभी लोगों को पहुंचना है। जितने भी संगठन हैं, जितने भी प्रोफेसर जो EVM के लिए बात कर रहे हैं, जितने भी डॉक्टर्स EVMs के लिए बात कर रहे हैं, जितने भी आईएएस, पीसीएस कमिश्नर या क्लास 1 अफसर या फोर्थ क्लास का भी अगर व्यक्ति अगर सेवानिवृत्त है और वो EVM को हटाने की बात करता है, इस समाज को आगे बढ़ाने की काम बात करता है या इस देश को आगे बढ़ाने की बात करता है, तो आपको आना पड़ेगा और जागना भी पड़ेगा। जैसे Nawab Satpal Tanwar जी ने कहा कि हमें लाखों की संख्या में बैठना भी पड़ेगा और वहाँ पर जमना भी पड़ेगा। अगर खाना पीना छोड़ना भी पड़े तो घर का खाना पीना छोड़ के रोड पे ही सोना, खाना पीना भी करना पड़ेगा। जय भीम, नमो बुद्धाय। मिलेंद्र गौतम, कॉन्स्टिट्यूशन क्लब, नई दिल्ली से।